महराश्च्र की सियासत का हब बना जैपूर रिजॉर्ट से सभी कॉंग्रेसी विधायक रवाना हो चुके हैं महराश्च्र के कई बड़े नेताओं के साथ अविनाश पाने भी मौजूद हैं दिल्ली में शाम चार बजे फिर से CWC की बैठक होगी आपको बतादे कि महराश्च्र की सियासत का हब जैपूर बन चुका है लगातार महराश्च्र में सरकार बनाने को लेकर खीषतान जारी है और इसी बीच आज CWC की शाम चार बजे एक बार फिर से बैठक होने वाली है दिल्ली में शाम चार बजे फिर से CWC की बैठक होगी और फिलाल रिजॉर्ट से सभी कॉंग्रेस से विधायक रवाना हो चुके है महराश्च्र की सियासत का जैपूर हब बन चुका है और इसी बीच दिल्ली में एक बार फिर से बेहत एहम बैठक CWC की होने वाली है और इस बैठक का समय शाम चार बजे का रखा गया है रिजॉर्ट से सभी कॉंग्रेस से विधायक फिलाल रवाना हो चुके हैं महराश्च्र के कई बड़े नेताओं के साथ आविनाश पान्डे भी साथ ही मौजूद है और अब दिल्ली में शाम चार बजे फिर से बैठक होगी और इसी खबर पर और दिक जानकारी देने के लिए एवन समाधाता दिनेश कसाना फोन लाइन पर जुरे है हमार साथ दिनेश बताए फिर से दिल्ली में आज बैठक होगी CWC की शाम चार बजे देखे लविना जो माराष्ट का जट्का क्रम है उसको लेकर कॉंग्रिस और NCP के संपर्क में लगातार सिवसे ना संपर्क कर रही है बाजपा वहाँ सरकार बनाने में नाकम रही है इसके चलते माराष्ट के खरीद परवग्ट नहीं हो इसको चलते जो कॉंग्रिस के चमाली से विदायक है उनको पिछले दो दिन से जैपूर लाया गया है जैपूर में विश्टा रिसोर्ट में वो ठेहरे हैं और आज जो राज़स्तान के प्रवारी हैं अविनाज पांडे उनकी साथ सुसील कुमाल से और जो चोवान है वाके असोग चोवान और वो तुराज चोवान वो दोनों चारो नेता दिली के लिए रवाना हो चुके हैं साथ ही माराष्ट के कई विदायक भी यहास से रवाना हो चुके हैं पिलाल अभिकांच जो विदायक हैं वो रिसोर्ट में ठेहरे हुए हैं स्याम चार बजे दिली में कॉंगर सेंचिपी की बैठेक होगी उसके बाद ही यह तैह होगा कि सिवसेना को समर्थन दिया जाएगा नहीं दिया जाएगा जी दिनेश तमाम जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धनवाद एगवर आपको फिर से बता दे महराश्री के सियासत का हब जैपूर बन चुका है और आज दिली में शाम चार बजे फिर से CWC की बैठक होगी जिसके बाद कुछ तस्वीर साफ हो पाएगी